अनुज के घर पहुंचते ही Anupama ने मचाया धमाल। Aadya हुई हैरान। अनुज Anupama को मिलने से कैसे रोकेगी Aadya? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Telly Drama. चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, सीरियल Anupama में आ रहे हैं ढेर सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि Anupama हलवा बना रही है Aadya के लिए। ऐसे में Anupama बहुत ही प्यार से हलवा बना रही है ताकि वो Aadya, श्रुति और श्रुति के मंगेतर को पसंद आए। Anupama पहुंच जाती है Aadya के घर, तभी श्रुति दरवाजा खोलती है। श्रुति Anupama को देखकर हो जाती है बहुत खुश। श्रुति कॉल करती है अनुज को और कहती है कि जल्दी आओ, मुझे तुम जोशी बेन से मिलाना है। तभी ये सब देख लेती है Aadya. वहीं आपको बता दें, आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि Aadya के दोस्त आए हैं घर और Anupama अपने डांस से कर देती है सभी को दीवाना। यहाँ पर सभी लोग काफी ज्यादा एंजॉय करते हैं Anupama के डांस को, लेकिन Aadya को ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आ रही। वो नहीं चाहती अनुज और Anupama मिले। Aadya बस यही सोच रही है कि किस तरह से इन दोनों को मिलने से रोके Aadya. वहीं दूसरी ओर हमें देखने को मिल रहा है कि सालों बाद पाखी का हस्बैंड अधिक मिला है अपनी बेटी से। अपनी बेटी से मिलकर बहुत खुश हो जाता है अधिक और कहता है मेरा बच्चा इतना बड़ा हो गया। ऐसे में काव्या और बात देखती ही रह जाती है अधिक को और काव्या काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। काव्या को ये बात याद आती है कि पाखी ने तो कहा था कि अधिक अपनी बेटी से मिलता रहता है, लेकिन अधिक को देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा। अधिक को देखकर लग रहा है कि सालों बाद वो अपनी बेटी से मिला है। यहाँ पर पाखी बाहर जाने को कहती है और बा कहती है कि तू अपनी बेटी से प्यार करती है या नहीं, तू तो उसे देखती ही नहीं है। ऐसे में पाखी कहती है मुझे एक ब्रेक चाहिए। ऐसे में बा कहती है तेरे बच्चे जब से आए हैं हम ही देख रहे हैं। तो पाखी कहती है अगर आपको सोने की सीढ़ियों से स्वर्ग जाना है तो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को देखो। ऐसा कहकर पाखी वहां से निकल जाती है। अब देखना होगा जब पाखी वापस आएगी और देखेगी अधिक को तो क्या होगा पाखी का रिएक्शन। दूसरी ओर क्या अनुज और Anupama मिल पाएंगे? क्या लगता है आपको? कमेंट्स में बताइए और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल Telly Drama को।